अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, Zaki Goat Farm में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम जानेंगे कि आप कम खर्च में भी बकरी पालन शुरू कर सकते हैं और बकरी पालन से अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं, क्योंकि कम लागत में बकरी पालन ही एक ऐसा व्यवसाय है जिससे आप अच्छा मुनाफा कर सकते हैं, क्योंकि बकरी में काफ़ी अच्छी इनकम है और ग्रोथ भी इनमें ज़्यादा है। बकरियां एक साल में दो बार बच्चा देती हैं और दो दो बच्चा अगर आपके यहाँ बकरी दे दी तो इससे ज़्यादा फ़ायदा आपको किसी चीज़ में नज़र नहीं आएगा। शुरुआत में गोट फार्मिंग करते टाइम आप भले परेशान हो, लेकिन जब आप गोट फार्मिंग में पुराने हो जाएंगे तब आपको इसका फ़ायदा अच्छा मिलेगा। तो आइए चलते हैं और भाई से जानते हैं कि ये जो इनका फार्म है, ये फार्म मैं आया हूँ वीडियो शूट करने, ये फार्म मुझको काफ़ी पसंद आया, तो मैं आप लोगों के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ कि सारे लोग अमीर नहीं होते हैं, कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो गोट फार्मिंग में आना चाहते हैं लेकिन पैसे की कमी के वजह से वो अच्छे से गोट फार्मिंग नहीं कर पाते। अस्सलाम वालेकुम भाई, कैसे हैं भाई?
वालेकुम अस्सलाम। अल्हम्दुलिल्लाह बढ़िया भाई।
ये जो आप फार्म बनाए हैं, आपका फार्म मुझे काफ़ी पसंद आया, तो ऐसा फार्म बनाने के लिए आपका कितना पैसा लगा भाई?
जी भाई, ये पंद्रह से सत्रह हज़ार रुपये के बीच में ये फार्म तैयार हो चुका है।
जी, इसमें तो ज़्यादातर आपने जुगाड़ वाला काम किया है भाई।
जी भाई जी।
कितने एरिए में आपका फार्म है, थोड़ा हमको दिखाइए अंदर से।
जी भाई आइए।
आइए दोस्तों, अंदर का शेड आपको दिखाते हैं कि काफ़ी कम खर्च में भाई ने बहुत ही अच्छा फार्म बनाया है। और ये देखें, इसमें मुर्गी पालन भी है, क्योंकि मैं बाहर से देखा था, मुर्गी पालन भी इनके यहाँ है। भाई कितनी मुर्गी है आपके पास?
जी हमारे पास तीस मुर्गी है।
ये सोनाली मुर्गी है?
जी भाई, सोनाली मुर्गी है।
जी, तो ये आपने बड़ा बढ़िया काम किया है, क्योंकि जब तक आपका बकरी पालन चलता रहेगा मुर्गियाँ भी आपकी अंडा देना शुरू कर देंगी। दोस्तों ये देखें, ये भाई का फार्म है, अभी ये शुरुआती साल है, इंशाल्लाह आगे ये और भी तरक्की करेंगे। काफ़ी पसंद आया मुझका मुझको इनका फार्म। कितने एरिया में बना है भाई ये फार्म?
ये बारह बाई तीस है।
कितनी बकरियां इसमें रह लेती हैं?
इसमें बकरियां चालीस रह लेंगी, लेकिन हमारे पास बर वक्त बीस है।
बीस बकरियां और आसानी से रह लेती हैं।
जी भाई।
तो ये देखें दोस्तों, आपको ये देख के काफ़ी पसंद आया। ये मुर्गे वाली जाली है भाई?
जी जी, ये मुर्गे वाली जाली है।
और ये जो टिन शेड आपने लिया, ये पुराना आप लिए थे या नया?
जी भाई, ये हमने पुराना लिया था। जी भाई।
पुराना लिए थे। तो दोस्तों ये भाई का आप फार्म देख लीजिए। अगर आपको गोट फार्मिंग में पैसा कम लगाना है और गोट फार्मिंग करनी है तो इस तरीके से अगर आप गोट फार्मिंग करेंगे तो इससे आपका फ़ायदा अच्छा होगा, क्योंकि गोट फार्मिंग में लोग पैसा पहले लगा देते हैं, जब पैसा ख़त्म हो जाता है तो ब्रीड का चुनाव करने में उनको दिक्कत होती है और वो सस्ती सस्ती हल्की क्वालिटी वाली बकरियां ले लेते हैं, जिससे उनका फ़ायदा नहीं हो पाता। तब वो कहते हैं बकरी पालन सही चीज़ नहीं है, इसमें बड़ा हमारा नुकसान हो गया है। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।